नमस्कार, Vindhya Times में आप सभी का स्वागत है। Madhya Pradesh चुनाव के मौजूदा दौर में सतना जिले के चुनावी मैदान में ताल ठोंक चुके लड़ाकों को निर्वाचन आयोग को गलत जानकारी देना महंगा पड़ गया है। चुनाव आयोग ने 10 उम्मीदवारों को अयोग्य करार देकर उनके चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी। भारत निर्वाचन आयोग ने अविभाजित सतना जिले की अलग अलग विधानसभा सीटों से चुनाव लड़ चुके 10 पूर्व प्रत्याशियों को अयोग्य घोषित किया। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा 10 ए के तहत आयोग ने इन सभी के 2023 का विधानसभा चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी गई है। वहीं जिन पूर्व प्रत्याशियों को अयोग्य करार दिया गया है उनमें वर्ष 2018 के विधानसभा चुनाव में सतना सीट से प्रत्याशी रहे रामोराम गुप्ता का भी नाम है। भाजपा के पूर्व प्रदेश कोषाध्यक्ष रह चुके रामोराम पिछले चुनाव में माई के लालों का प्रतिनिधित्व करते हुए सपाक्स के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे और हार गए थे। रामोराम को लगभग 8000 वोट मिले थे। हालांकि वे इसके बाद ही आ, उनका सियासी सफर खत्म भी हो गया। वे इस बार के चुनाव में किसी आ, के प्रचार में भी सक्रिय नजर नहीं आ रहे थे। पिछले चुनाव में आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी रहे शशांक सिंह बघेल निवासी सोनौरा चाहकर भी इस बार चुनाव नहीं लड़ सकेंगे, जबकि राजेंद्र कुमार वर्मा और श्याम अहिरवार और श्यामलाल साकेत को भी अयोग्य करार दे दिया गया है। इसके अलावा विधानसभा क्षेत्र चौसठ नागौद से फूलन देवी बागरी, इसके अलावा अमरपाटन से संतोष कुमार गुप्ता, इसी तरह और अन्य उम्मीदवारों को अयोग्य घोषित किया गया है।